हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने channel S R S learning में। बच्चों, ये हमारी मैथमेटिक्स की फ़ोर्थ क्लास की वर्कशीट है, जिसकी हमारी जो संख्या है वो है 124 और जो हमारी डेट है वो है 4 दिसंबर 2020। बच्चों, आज इसमें हम जो पढ़ेंगे वो है estimates weight of various object. आज हम एस्टिमेट लगाएंगे, अंदाज़ा लगाएंगे कितना किसका वजन हो सकता है। उससे पहले आज हम क्या है, क्या आप जानते हैं इसके बारे में हम समझते हैं, क्या बताना चाह रहे हैं हमें कि 4 दिसंबर का दिन प्रतिवर्ष भारतीय नौसेना दिवस के रूप में मनाया जाता है। ठीक है, जो आज का दिन है वो क्या है, भारतीय नौसेना का दिवस के रूप में मनाया जाता है, जिसको हम इंडियन नेवी डे भी बोलते हैं। 1971 के भारतीय पाकिस्तान युद्ध में भारतीय नौसेना की क्या है, जीत हुई थी और इसी जीत के उपलक्ष्य में क्या है, आज का दिन भारतीय नौसेना दिवस के रूप में मनाया जाता है। और आज का दिन उन नौजवान हमारे जवानों के लिए भी याद किया जाता है जिन्होंने अपनी जान न्यौछावर कर दी भारत माता के लिए और क्या है, इस युद्ध में क्या है, शहीद हुए। ठीक है, उनके लिए भी क्या है, आज का दिन हम याद रखते हैं और हमें क्या हमेशा याद रखना चाहिए। अब क्या है, कोरोना के खिलाफ लड़ाई। कोरोना समय समय में कई सामाजिक संस्थानों ने गरीब और ज़रूरतमंद लोगों को मुफ्त राशन वितरण किया। जैसे आपने सुना भी होगा, देखा भी होगा, अखबारों में पढ़ा होगा कि इन्होंने क्या है, मुफ्त खाना दिया। एक संस्था द्वारा वितरण केंद्र पर दिए जा रहे राशन के एक पैकेट में निम्नलिखित चीज़ें थीं, जैसे क्रम संख्या, ये ये चीज़ें थी। जैसे एक पैकेट में क्या क्या चीज़ें थी, चावल थे, गेहूं थे, चीनी थी, दाल थी। ठीक है, और वो कितने कितने वजन के थे, जो आपके चावल थे वो पाँच किलो ग्राम थे, गेहूं आपके थे दस किलोग्राम, चीनी आपकी जो थी वो तीन किलो तीन किलोग्राम और जो आपकी दाल थी वो थी दो किलोग्राम। जो ये सारे थे एक ही पैकेट में थे। ये कौन क्या क्या, चीनी, चावल, गेहूं और दाल। ठीक है, अब क्या है, हम एक क्वेश्चन करते हैं। हमारे क्या है, तालिका को हमने अच्छी तरह से समझ लिया। इस पे अब हम क्वेश्चन करेंगे कि राशन पैकेट में किस वस्तु का वजन जो है सबसे ज़्यादा अधिक है। सबसे ज़्यादा अधिक जैसे आप देख रहे हैं, चावल का कितना है पाँच किलो, गेहूं का दस किलो, चीनी का तीन किलो और दाल का दो किलो। तो सबसे ज़्यादा किसका है, गेहूं का। तो आप क्या लिख देंगे, गेहूं। तो इसका आंसर क्या आएगा, गेहूं। क्यों, गेहूं का क्या है सबसे ज़्यादा है, कितना, दस किलो गेहूं। ठीक है, राशन के पैकेट में किस वस्तु का वजन सबसे कम है, किसका है, दाल का। कितना है, दो किलो दाल, लेकिन पूछा नहीं है कितना दाल का। क्या चावल का वजन चीनी के वजन से अधिक है? चावल का वजन चीनी के वजन से अधिक है नहीं, क्योंकि चीनी कितनी है तीन किलो, चावल कितना है पाँच किलो। क्या चावल का वजन चीनी के वजन से अधिक है? नहीं। हाँ लिखेंगे इसमें, हाँ। क्या चावल का वजन चीनी के वजन से अधिक है? हाँ, ठीक है, क्योंकि हाँ सही है।
अब है राशन के एक पैकेट का कुल वज़न कितना होगा? आपको इसके लिए आपको इनको सबको प्लस करना पड़ेगा, ठीक है? पाँच और दस, पंद्रह, अट्ठारह और बीस, कितना है बीस? बीस किलोग्राम। शॉर्ट फॉर्म में हमने लिख दिया, हमने सारे क्वेश्चन सोल्व कर लिए। राशन के पैकेट में किस वस्तु का वज़न सबसे अधिक है? गेहूँ। राशन पैकेट में किस वस्तु का वज़न सबसे कम है? दाल। क्या चावल का वज़न चीनी के वज़न से अधिक है? हाँ। राशन के पैकेट में कुल वज़न कितना है? बीस किलोग्राम। तो ये हमारा पूरा हो गया। अब क्या है, सोच कर बताइए क्या क्या भारी होगा, एक किलोग्राम रुई या एक किलोग्राम लोहा? दोनों बराबर होंगे क्योंकि दोनों क्या है, एक एक किलोग्राम है, ठीक है। आपको ऐसा लग रहा होगा कि रुई होगी क्योंकि रुई क्या हल्की होती है, लेकिन नहीं, क्यों? क्योंकि क्या है, दोनों ही एक एक किलोग्राम है, दोनों का वजन ही क्या है, बराबर होगा। अब हम चलते हैं आगे के क्वेश्चन पे कि वजन का अनुमान लगाने के लिए आपको अपने आसपास की कुछ सामान्य वस्तु के वजन का अंदाज़ा होना चाहिए। जब आपके आसपास जो चीज़ें हैं उसका आपको क्या है, अंदाज़ा होता ही है। बच्चों, क्या आपको पता है कि सौ रुपये के नोट का वजन एक ग्राम होता है? दस रुपये के कुरकुरे जो आप लेते हैं, एक पैकेट का वजन एक किलोग्राम होता है, ठीक है। अब हमें क्या अनुमान लगाना है, जैसे बस का वजन कितना होगा, पक्षी का पंख का कितना होगा, तो हम लगाते हैं। एक बस का जो वजन है वो कितना होगा, दो दो हज़ार किलोग्राम होगा हमारे अंदाजे से, ठीक है। पक्षी का जो पंख होगा वो वन ग्राम, ठीक है। ये आपकी जो ये किलोग्राम और जो ग्राम है ये आपकी यूनिट्स होती हैं। किलोग्राम बड़ा होता है और ग्राम जो होता है छोटा होता है। फुटबॉल, फुटबॉल का जो होगा वो 550 ग्राम इतने का होगा। कलम, कलम माने जो आपकी पेन होता है उसका क्या है 15 ग्राम, और जो आपका पुस्तक है उसका 300 ग्राम वजन हमने क्या है एस्टिमेट किया है, लगाया है लगभग। कितना बस का 2000 किलोग्राम, पक्षी का जो पंख होता है एक ग्राम, फुटबॉल 550 ग्राम और कलम 15 ग्राम, और जो आपकी पुस्तक है वो हो 300 ग्राम, ठीक है। तो किलोग्राम बड़ी यूनिट है और ग्राम छोटी यूनिट है, इस बात का ध्यान रखें। और बच्चों ये पढ़ना है कि बच्चों के साथ चर्चा करेंगे, प्लास्टिक पर्यावरण के लिए बहुत ही गंभीर है, ठीक है बच्चों। प्लास्टिक जो है बहुत ही ख़तरनाक है हमारे एनवायरनमेंट के लिए। जो प्लास्टिक होती है वो बहुत पता नहीं कितने करोड़ साल लगते हैं उसको आ, मतलब एनवायरनमेंट में घुलने के लिए, मतलब आ, वो क्या है मिट्टी में नहीं मिल पाती है, वो वो वैसे की वैसी रहती है। जैसे आपके खाद्य पदार्थ है कुछ दिनों बाद क्या है वो मिट्टी में मिल जाते हैं, लेकिन जो आपकी प्लास्टिक होती है वो वैसी की वैसी ही रहती है। और जब प्लास्टिक लोग जलाते हैं उससे क्या है जहरीली गैस भी निकलती है। और प्लास्टिक का आप अगर डाल दें कहीं भी तो क्या होता है, जो आपकी गायें होती हैं वो उनको खा लेती हैं और उनका गला क्या है चोक हो जाता है, वो मर जाती हैं। इसलिए जो प्लास्टिक है वो बहुत ख़तरनाक है। हमको हो सके हम पैकिंग भी जो आपका लिखी है इनको इस तरीके से हम कुछ और इनके सुझाव निकाल पाएँ ताकि हम जो है अपनी प्लास्टिक का यूज़ ना कर पाएँ। तो बच्चों, ये आपकी आज की बेटा फ़ोर्थ क्लास की वर्कशीट है। मुझे पूरा विश्वास है आपको पसंद आई होगी। लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा बच्चे और सबसे ज़्यादा सब्सक्रिप्शन ज़रूर कीजिएगा, साथ में नोटिफिकेशन बेल भी दबाइएगा। और बच्चे हमेशा खुश रहिए, कोविड नाइन्टीन से बेटा बच के रहिए, बहुत खतरनाक बीमारी है, बिल्कुल भी ढील मत बरतिए। दूसरों को भी अवेयर कीजिए, मास्क लगाएँ, दो गज दूरी का ध्यान रखें और नियमित रूप से अपने हाथों को बेटा धोइए। ठीक है बच्चों, मिलते हैं आगे की ऐसी ही एक अच्छी सी वर्कशीट के साथ। बाय बच्चों।